आज की इस वीडियो में हम लोग इटली के एकीकरण को पढ़ेंगे और पिछले वीडियो में हम लोगों ने जर्मन देश के एकीकरण को पढ़ा था। अगर आपने अभी तक हमारा पिछला वीडियो नहीं देखा है तो सबसे पहले आप हमारे पिछले वीडियो को देख लीजिए। तो चलिए बात करते हैं इटली के एकीकरण, मतलब इटली का एकीकरण किस प्रकार से हुआ था। सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि एकीकरण मतलब क्या होता है। तो देखिए, एकीकरण का जो असल में मतलब होता है, जैसे कि मान के चलिए कि आपके पास दो या दो से अधिक वस्तु है और जब हम लोग उन वस्तुओं को मिलाकर एक नया रूप देते हैं तो उसे ही हम लोग एकीकरण कहते हैं। अब जैसे कि बात करें किसी भी देश के एकीकरण के ऊपर, तो इसका मतलब क्या हुआ कि जब कोई देश आज़ाद नहीं होता है ना, तब बहुत सारे राज्यों में विखंडित होते हैं और जब उन राज्यों को हम लोग मिला देते हैं और एक राष्ट्र बनाते हैं तो उसे ही हम लोग कहते हैं किसी देश का एकीकरण। और आज के इस वीडियो में हम लोग इटली देश के एकीकरण को पढ़ेंगे। तो चलिए एक एक करके हम लोग समझते हैं। और देखिए, जो इटली का एकीकरण है, ये जो क्वेश्चन है आपके परीक्षा में, ये जो क्वेश्चन है कुछ इस प्रकार से भी आ सकता है। कैसे आएगा क्वेश्चन कि इटली के एकीकरण में शासक विक्टर इमेनुएल द्वितीय, मंत्री प्रमुख कावूर और ज्यूसेपे गेरिबाल्डी की क्या भूमिका थी, चर्चा करें। या फिर क्वेश्चन आएगा अथवा देखिए इटली का एकीकरण पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखें। तो इस टाइप से आपको एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलेगा। देखिए, ये जो इटली का एकीकरण है, ये जो क्वेश्चन का आंसर है थोड़ा लंबा जाएगा, लेकिन मैं गारंटी लेता हूं कि आप समझ जाएंगे। तो चलिए बात करते हैं, देखते हैं इसके उत्तर को। बात करते हैं इटली का एकीकरण। देखिए इटली का एकीकरण देखिए तो एकीकरण के पूर्व इटली अनेक छोटे-छोटे राज्यों में बटा हुआ था। जब इटली का एकीकरण नहीं हुआ था तो ये बहुत सारे मतलब अनेक छोटे-छोटे राज्यों में बटा हुआ था। इटली की स्वतंत्रता और एकीकरण के पावन यज्ञ, यहाँ पर यज्ञ लिखिएगा, पावन यज्ञ, ये कुछ नहीं है, इसको आपको नहीं देना है। पावन यज्ञ में असंख्य देशभक्तों ने अपने अमूल्य जीवन की आहुति दी थी। अनेक देशभक्तों को इस पुनीत कार्य का पुरस्कार देश से निकल जाने के रूप में प्राप्त हुआ। बात समझ में आ रहा है कि एकीकरण के पूर्व जो इटली है यह अनेक छोटे-छोटे राज्यों में बटा हुआ था। और देखिए, कोई भी देश आज़ाद या फिर कोई भी देश का जो एकीकरण होता है ये एक दिन में नहीं होता है, बल्कि इसके लिए बहुत सारे देशभक्तों को अपने बहुमूल्य जीवन की आहुति देनी पड़ती है। और यहाँ पर तो क्या हुआ कि बहुत सारे ऐसे देशभक्त हैं जिन्हें इस पुनीत कार्य के लिए क्या पुरस्कार देना पड़ा, अपने देश से बाहर निकल जाने का पुरस्कार देना पड़ा। तो ठीक है, ये तो थोड़ा सा स्टार्टिंग है, बहुत मजा आने वाला है। चलिए बात करते हैं। तो देखिए एक एक करके समझते हैं कि मतलब कौन जो भी यहाँ पर देशभक्त है इटली में, मतलब उन लोगों ने क्या क्या योगदान दिया था, हर चीज को देखेंगे। तो देखिए यहाँ पर क्या है कि ज्यूसेपे मैत्सिनी ने इटली का आत्मा बनकर, जो ज्यूसेपे मैत्सिनी है उन्होंने क्या किया, इटली का आत्मा बनकर, काउंट कैमिलो दे कावूर इटली का मस्तिष्क बनकर, गैरीबल्डी तथा विक्टर इमेनुएल द्वितीय इटली का शरीर बनकर इटली का एकीकरण किया। बात समझ में आ रहा है? मतलब ज्यूसेपे मैत्सिनी जो है वो इटली का आत्मा बनकर, जो कावूर जी है वो इटली का मस्तिष्क बनकर, और गैरीबल्डी तथा विक्टर इमेनुएल द्वितीय ने इटली का शरीर बनकर इटली का एकीकरण किया। अब चलिए बात करते हैं एक करके योगदान, मतलब इन लोगों ने क्या क्या योगदान दिया था। सबसे पहले बात करते हैं ज्यूसेपे मैत्सिनी का योगदान, यानी ज्यूसेपे मैत्सिनी ने कौन सा योगदान दिया था। अगर आप ज्यूसेपे मैत्सिनी के बारे में पढ़े होंगे तब तो आप आसानी से बोल देंगे सर कोई दिक्कत ही नहीं है। देखिए सर, ज्यूसेपे मैत्सिनी इटली के एकीकरण के लिए कार्बोनेरी के गुप्त संगठन का सदस्य बन गया। सबसे पहले काम क्या किया ज्यूसेपे मैत्सिनी ने कि कार्बोनेरी का जो गुप्त संगठन था उसका सदस्य बन गया, और बाद में उन्होंने दो और गुप्त संगठन बनाया, मार्सेई में यंग इटली तथा बर्न में यंग यूरोप की स्थापना की। बात समझ में आ रहा है? सबसे पहला काम ज्यूसेपे मैत्सिनी ने क्या किया, इटली के एकीकरण के लिए कार्बोनेरी के गुप्त संगठन का सदस्य बन गया। और दूसरा काम क्या किया कि उन्होंने दो खुद गुप्त संगठन बनाया, एक मार्सेई में यंग इटली और एक बर्न में यंग यूरोप की स्थापना की। बात समझ में आ रहा है? तो आगे देखिए, इस संगठन के माध्यम से मैत्सिनी लोगों को इटली के एकीकरण के लिए जागरूक किया। और ये जो संगठन बनाए थे ज्यूसेपे मैत्सिनी जी ने, तो इसका मकसद क्या था कि इटली के एकीकरण के लिए लोगों को जागरूक करना, और ये इस गुप्त संगठन के मदद से लोगों को जागरूक करते थे। आगे बढ़ते हैं, आगे देखिए क्या होता है। 1831 और 1848 के युद्ध में ज्यूसेपे मैत्सिनी विफल हो गए और युद्ध का सारा भार सार्डिनिया पीडमांट के शासक विक्टर इमेनुएल द्वितीय पर आ गई। बात समझ में आया? 1831 से 1848 का जो लड़ाई हुआ था, जो युद्ध हुआ था, उसमें ज्यूसेपे मैत्सिनी विफल हो गए, यानी कि फेल हो गए, यानी कि हार गए। और उस टाइम क्या हुआ कि युद्ध का सारा भार किसके ऊपर आ गया? सार्डिनिया पीडमांट के जो शासक थे, कौन थे? विक्टर इमेनुएल द्वितीय। तो इनके कंधों पर सारा युद्ध का भार आ गया। अब यहां पर यहां तक ज्यूसेपे मैत्सिनी का योगदान था। अब हम लोग बात करेंगे कि विक्टर इमेनुएल द्वितीय का क्या योगदान है इटली के एकीकरण के ऊपर। तो चलिए देखिए विक्टर इमेनुएल द्वितीय का योगदान क्या हुआ कि जैसे अभी तो ज्यूसेपे मैत्सिनी जी विफल हो गए थे और सारा मतलब भार, युद्ध का जो भार है किसके ऊपर आ गया था? विक्टर इमेनुएल द्वितीय पर आ गया था। तो देखिए, युद्ध के जरिए इतालवी राज्यों को जोड़ने की जिम्मेदारी सार्डिनिया पीडमांट के शासक विक्टर इमेनुएल द्वितीय पर थी। मतलब युद्ध के जरिए, मतलब युद्ध करके जो इतालवी राज्य है ना, उन्हें जोड़ने का काम किसे दिया गया था? विक्टर इमेनुएल द्वितीय को। और बाद में विक्टर इमेनुएल द्वितीय ने इटली के एकीकरण का भार, मतलब जितना भी भार है एक ही बार लिखना है, का भार कावूर जी को दे दिया। बात समझ में आ रहा है, इसको आप एक ही बार लिखिएगा कि बाद में विक्टर इमैनुएल द्वितीय ने इटली के एकीकरण का भार कावूर जी को दे दिया। अब देखिए विक्टर इमैनुएल द्वितीय का क्या काम था कि युद्ध के जरिए जो भी इतालवी राज्य होंगे उन्हें जोड़ने का काम विक्टर इमैनुएल द्वितीय को दिया गया था। और ये अब देखिए जैसे जैसे मेदिसिनी जब विफल हो गए थे तो सारा मतलब युद्ध का भार विक्टर इमैनुएल द्वितीय पर ही आ गया था। अब विक्टर इमैनुएल द्वितीय ने क्या किया, ये सारा भार काउंट कैमिलो दे काउर जी को दे दिए। अब यहाँ पर अब काउर जी का योगदान देखना है कि काउर जी ने कौन सा यहाँ पर योगदान दिया है। तो चलिए बात करते हैं काउंट कैमिलो दे काउर का योगदान। तो देखिए काउंट कैमिलो दे काउर का क्या योगदान है। तो काउंट कैमिलो दे काउर सार्डिनिया पीडमांट का प्रमुख मंत्री था। ये जो देखिए, ये जो काउंट कैमिलो दे काउर जी जो है ना, ये सार्डिनिया पीडमांट का एक बहुत ही खास मंत्री था। काउंट कैमिलो दे काउर एक बहुत बड़े कूटनीतिज्ञ व्यक्ति थे, मतलब इसका बहुत ही खुरपाती माइंड था। मतलब जैसे चाणक्य देखे होंगे भारत में जिन्होंने चंद्रगुप्त को राजा बना दिया, तो उसी प्रकार से यहाँ पर ये जो थे ना काउर जी, ये भी बहुत बड़े कूटनीतिज्ञ व्यक्ति थे। काउर जी ने इटली के प्रदेशों को एकीकृत करने वाले आंदोलन का नेतृत्व किया। मतलब इटली का जो एकीकरण करना है, इसीलिए क्या किया काउर जी ने एक आंदोलन का नेतृत्व किया। ठीक है, आगे देखिए, काउर जी कहते थे इटली का सबसे बड़ा दुश्मन ऑस्ट्रिया है। मतलब काउर जी ऑस्ट्रिया को इटली का सबसे बड़ा दुश्मन मानते थे। काउर ने फ्रांस से सार्डिनिया पीडमांट तक एक ऐसा कूटनीति प्लान बनाया जिसके चलते सार्डिनिया ने अठारह सौ उनसठ में ऑस्ट्रियाई बलों को हरा पाने में कामयाब हुआ। और देखिए काउर जी फ्रांस से सार्डिनिया पीडमांट तक एक बहुत ही कूटनीति प्लान बनाया था, जिसके चलते क्या हुआ, ये जो मतलब सार्डिनिया पीडमांट है उन लोग क्या पाए, ऑस्ट्रियाई बल जो है मतलब ऑस्ट्रिया को हरा पाने में सफल हुए। इस लड़ाई में सैनिकों के अलावा कई सशस्त्र स्वयंसेवकों ने भी भाग लिया, जिसका नेतृत्व ज्यूसेपे गैरीबाल्डी कर रहे थे। बात समझ में आया, जो सशस्त्र स्वयंसेवक थे उनका नेतृत्व कौन कर रहे थे, गैरीबाल्डी। अब यहाँ पर गैरीबाल्डी का योगदान देखते हैं कि उनका इस इटली के एकीकरण में क्या योगदान है। तो देखिए यहाँ पर लिखा है कि ज्यूसेपे गैरीबाल्डी का योगदान। तो ज्यूसेपे गैरीबाल्डी सैनिकों के साथ साथ सशस्त्र स्वयंसेवकों का नेतृत्व कर रहे थे। 1807 में उन्होंने दक्षिणी इटली और दो सिसिलियों के राज्यों पर कब्जा जमाया। उन्होंने स्थानीय किसानों का समर्थन जीता और फिर स्पेनी शासक को सत्ता से हटा दिया। बात समझ में आ रहा है, ज्यूसेपे गैरीबाल्डी क्या कर रहे थे, जो सशस्त्र स्वयंसेवक थे उनका नेतृत्व कर रहे थे और उन्होंने क्या किया, जो दक्षिणी इटली है और जो दो सिसिलियों जो राज्य है उन पर कब्जा जमाया और जो स्पेनी शासक थे उनको सत्ता से हटा दिया। तो ज्यूसेपे गैरीबाल्डी ने ये काम यहाँ पर किया। बात समझ में आ रहा है, देखिए बहुत ही सिंपल है।
ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। देखिए क्या है, अब यहाँ पर स्माइल वाली बात है तो मतलब कुछ तो अच्छा काम ही हुआ होगा ना, इसलिए यहाँ पर स्माइल हो रहा है। अब स्माइल मतलब होने का मतलब यहाँ पर इटली का अब एकीकरण पूर्ण हो गया है। इस प्रकार इटली का एकीकरण की प्रक्रिया पूरी हुई और 1861 में विक्टर इमेनुएल द्वितीय को इटली का राजा घोषित किया गया और काउंट कैमिलो दे कावूर को प्रधानमंत्री बनाया गया। बात समझ में आया? 1861 में क्या हुआ कि जो विक्टर इमेनुएल द्वितीय जो थे उन्हें इटली का मतलब पूरे इटली का राजा घोषित कर दिया गया और काउंट कैमिलो दे कावूर को प्रधानमंत्री बनाया गया। और देखिए क्या होता है, ये जो काउंट कैमिलो दे कावूर जो प्रधानमंत्री बनते हैं ना, इसके बाद क्या होता है कि तीन महीने बाद, तीन महीने बाद ये जो काउंट कैमिलो दे कावूर है इनकी मृत्यु हो जाती है। ठीक है, तो खैर हमें और आगे नहीं जाना है, बस यहाँ तक ही। ये था हमारा इटली का एकीकरण। तो आप कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको इटली का एकीकरण कैसा लगा है, आप समझ पाए हैं या नहीं पाए हैं, एक बार कमेंट करके जरूर बताइए। तो चलिए आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.